हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाली हूँ ब्राइडल बन, जो कि बहुत ही इजी स्टेप में आप लोगों के साथ मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊँगी, डिफरेंट डिफरेंट वे में बताऊँगी और सिर्फ फ्लावर डेकोरेशन के ही माध्यम से आप इसको बहुत अलग-अलग तरीके से लुक दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे करना है। सबसे पहले हम सेंटर पार्टिंग करेंगे और उसके बाद करेंगे ईयर टू ईयर पार्टिंग, और ईयर टू ईयर पार्टिंग करने के बाद इसे आपको जैकोपिन से अच्छी तरीके से सिक्योर कर देना है। उसके बाद बैक एरिया में हम जाएँगे और बैक एरिया में जो हेयर्स है उसमें से इस तरह से सेक्शन निकालते हुए ऊपर के हेयर्स को जिसपे कि अभी हम आ, आगे पफ करेंगे उसको हमने अलग से सिक्योर किया और नीचे के एरिया को एक लो पोनी बनाई है और उसे एक रबर बैंड के मदद से अच्छी तरीके से सिक्योर कर दिया है। अब जो हेयर्स हमने ऊपर की तरफ से रखे हुए थे जिसपे हमें पफ बनाना है, उस एरिया से बहुत ही पतले पतले से सेक्शंस आपको हॉरिजॉन्टल लेना है और बैक कॉम्बिंग करना है बहुत अच्छी तरीके से, ताकि जो आप पफ बनाना चाहते हैं वो डिजायरेबल पफ बन सके। और इसमें पफ थोड़ा सा आपको हाइटेड देना होता है। जब कभी भी आप ब्राइडल बन बनाते हैं तो उसमें जो भी आपका दुपट्टा होता है वो इसके ऊपर ही सेट होता है, इसलिए थोड़ा सा इसको आप हाइटेड बनाएँगे तो लुक बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे अच्छी तरीके से बैक कॉम्बिंग की है और बैक कॉम्बिंग करने के बाद आपको जो एकदम लास्ट वाला जो हेयर बचता है ना, उसको आपको थोड़ा सा बहुत हल्का ही कॉम्बिंग करना होता है, बैक कॉम्बिंग, जिससे कि बाल आपका नीट एंड क्लीन दिखाई पड़े। बहुत ज़्यादा लास्ट वाले एरिया पे आपको नहीं जाना है, बैक कॉम्बिंग नहीं करनी है, बस बिल्कुल रूट से थोड़ा सा करिए और फिनिश लुक आपको देना है। तो इस तरह से अच्छी तरीके से कॉम्ब कर लेना है और उसकी मदद से, बॉब पिन की मदद से इसे अच्छी तरीके से सिक्योर कर लेना है, ताकि जो आपका पफ है आप इसको थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रख लें कि वो इवन दिखाई पड़े, ऐसा ना हो कि कहीं से ज़्यादा या कहीं से कम दिखाई पड़े। पफ आप जितना प्यारा बनाते हैं उसके आधार पे ही आपके जो हेयर्स आपने बनाए हैं उसके ऊपर जो भी आपको वर्क करना है वो अच्छी तरीके से उभर के दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पर हमने इसे बॉब पिन की मदद से सिक्योर किया है। जब भी बॉब पिन लगाए कभी भी बिल्कुल सीधा नहीं लगाए, एक लगाने के बाद दूसरा उसको बिल्कुल क्रॉस करते हुए लगाए, जिससे वो बहुत अच्छे तरीके से सिक्योर हो। आगे से थोड़ा-थोड़ा सा सेक्शंस लिया है हमने और उसके ऊपर ओवरलैप किया है, जिससे जो हेयर्स अभी आपको थोड़ी सी अनइवन दिखाई पड़ रही थी वो बहुत अच्छी तरीके से दिखाई पड़े। अब हम पुलिंग टेक्निक से इसमें लाइनिंग देने वाले हैं और थोड़ा-थोड़ा सा आपको लाइनिंग देना है और साथ ही साथ यू पिन से उसे सिक्योर करते जाना है, क्लीन तरीके से आपको लाइनिंग दिखाई पड़े। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे पिन लगाया जा रहा है जिससे बहुत अच्छी लाइनिंग दिखाई पड़े। और एक चीज मैं आपको और बता दूँ, अगर आपको इस एरिया पे जहाँ पे लाइनिंग बन रही है उस एरिया पे आपको दुपट्टा देना है तो आप ये वाली टेक्निक मत लगाइएगा, क्योंकि यह टेक्निक में टाइम बहुत लगते हैं और दूसरी चीज़ एक ये है कि दुपट्टा रख जाने के बाद वो पूरा दब जाता है, तो इसलिए ध्यान रखिए कि जिनको बिल्कुल आपके बन पे दुपट्टा चाहिए उनको तो आप ये वाली hairstyle या ये वाली पुलिंग टेक्निक जो हम यहाँ पे कर रहे हैं, पफ के ऊपर कर रहे हैं, वो आप कर सकते हैं। अदरवाइज अगर उनको दुपट्टा बिल्कुल पफ पे ही देना है तो फिर ये आप मत करिएगा, इससे आपकी टाइम काफ़ी बच जाएगी। लेकिन ये लुक आप पार्टी में भी दे सकते हैं, इंगेजमेंट में लहंगे पर भी दे सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये ब्राइडल पे जाएगा। और बहुत ही अच्छा लगता है तब जबकि आपको अपने सर पे पल्लू नहीं देना है, क्लाइंट ऐसी है जो कि हेयर पे ज़्यादा फोकस है, उसको एक अच्छा hairstyle चाहिए तो आप इस तरह से दे सकते हैं। अब आगे के हेयर्स को इस तरह से हमने टू पार्ट में डिवाइड किया है और उसको पुलिंग टेक्निक से यहाँ पर हम लाइनिंग देंगे और जो बचे हुए हेयर्स होंगे उसको ट्विस्ट कर, करते जाना है, क्योंकि दो पार्ट्स में है तो एक दूसरे के ऊपर उसे इस तरह से आप ट्विस्ट करेंगे तो बहुत ही अच्छा अ, मतलब एक लाइन भी क्रिएट होता है और पफ के ऊपर बहुत नीट एंड क्लीन तरीके से ये दिखाई पड़ता है। तो थोड़ा-थोड़ा सा आपको इस तरह से पुल कर देना है और यहाँ पे डबल लाइन ट्रिपल लाइन आपके पफ के ऊपर चली जाएगी। ये देखिए यहाँ पे ये इस तरह से सिक्योर हो रहा है, बहुत ही ईजी है। आजकल जितने भी क्लाइंट्स आ रहे हैं, ब्राइडल क्लाइंट्स आ रहे हैं, उनको थोड़ा सा हेयर do पे वर्क ज़्यादा चाहिए होता है, तो आप ये करेंगे बहुत ही प्यारा लगेगा। आगे थोड़ा सा हेयर छोड़ देना है कर्ल्स के लिए और जो फ्रंट एरिया है उस पर इस तरह से थोड़ा सा मैसी टाइप का आपको लाइनिंग देना है, बिल्कुल एकदम नीट एंड क्लीन आपको फ्रंट पे नहीं देना है, क्योंकि फ्रंट पे अगर आप बहुत नीट एंड क्लीन करेंगे ना तो वो बहुत अच्छा नहीं लगेगा। ऑलरेडी आपने बैक पफ पे लाइनिंग दी हुई है और अगर आप सेम वैसा आगे देते हैं ना तो उससे क्या होगा कि आपका लुक सेम हो जाएगा, बिल्कुल ऐसा लगेगा मर्ज हुआ हुआ सा लगेगा, ऐसा लगेगा कि बैक पे भी आपने सेम दिया है और आगे भी। तो आगे आप थोड़ा सा सिर्फ इस तरह से मैसी टाइप का कर दीजिए जिससे कि ये लगे कि हाँ वो एकदम नेचुरल सा कुछ बनाया है और पीछे आपने अच्छी पुलिंग टेक्निक से आपको लाइनिंग करनी है, लेकिन उसकी ज़रूरत आपको तभी है, यानी पफ पे आपको लाइनिंग की ज़रूरत तभी है जबकि आपको दुपट्टा उस पर सिक्योर नहीं करना है। दुपट्टा सिक्योर करना है तो आप पफ वाले पे बिल्कुल भी वर्क मत करिए, आप सिर्फ फ्रंट पे लाइनिंग दीजिए। जैसे कि अभी हम यहाँ पे रफ तरीके से लाइनिंग दे रहे हैं, यहाँ पे हम बिल्कुल नीट एंड क्लीन लाइनिंग नहीं दे रहे हैं, जो कि अगर आपने अपने पफ पे नहीं दिया होगा तो आप यहाँ पे फ्रंट पे देंगे। तो चीज़ें आप समझ सकते हैं कि इस तरह से आपको करनी होती हैं। जब भी कभी आप मेकअप भी करते हैं तो वो भी आप ध्यान रखते हैं कि आपका आई मेकअप कितना ज़्यादा सॉफ्ट है या आपने आई मेकअप को ज़्यादा आपने हैवी किया है तो आपको लिपस्टिक कैसी देनी है। सेम इसी तरह से hairstyles में भी होती है। hairstyle जब आप दे रहे हैं तो उसमें आपने किस तरह से क्या चीज़ें बनाई हैं और कैसे उसे आपको डिफाइन करना है, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। ऐसा ना लगे कि बिल्कुल सब कुछ एक जैसा दिखाई पड़ने लगे। तो यहाँ पर देखिए फिर से हम you pin से इसे सिक्योर करेंगे और उसके बाद स्प्रे करेंगे, थोड़ा सा उसको लाइन क्लियर करेंगे, लेकिन रफली क्लियर करेंगे। ऐसा बिल्कुल क्लीन नहीं दिखाई पड़ना चाहिए कि बिल्कुल एकदम एक लाइन से जा रही है। देखिए मैसी टाइप पे, मतलब कहीं से कोई लाइन जा रही है, कहीं से कोई लाइन जा रही है, इस तरह से आपको ये लाइंस को रखनी है। इसको बिल्कुल आपको एक सीध लाइन में नहीं लेके जाना है, जैसे कि आपके पफ पे है। तो इस तरह से ये करने के बाद यहाँ पे हमने इसे सिक्योर किया और ये देखिए ट्विस्टिंग टेक्निक कितनी प्यारी लगती है, साइड से तो बहुत ही प्यारा लगता है और जब आप इस पे फ्लावर्स वगैरह लगाते हैं तो लुक बहुत अच्छा आता है। तो इस तरह से हमने यहाँ पे फिर से इसे अच्छी तरीके से सिक्योर कर दिया है, जो भी हेयर्स बचे हुए थे स्प्रे अच्छी तरीके से कर देना है। फाइनली आप सारे पिंस को निकाल दीजिए और आपको कहीं भी लग रहा है कि जो हेयर्स है वो थोड़ा इधर-उधर है तो आप उसे अच्छी तरीके से फिर से नीट एंड क्लीन कर दीजिए, क्योंकि हेयर स्टाइलिंग जब आप करते हैं ना तो आपको सबसे ज़्यादा जो फोकस रहना होता है वो इस चीज़ पे ही फोकस रहना होता है कि जो आपका hairstyle है वो कितना अच्छा दिख रहा है, कितना साफ सुथरे तरीके से बना हुआ है, उस पर ही सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो यहाँ पर सारे जो यू पिन्स हैं उसको निकाल दिए गए हैं, लाइंस को थोड़ी सी क्लियर की गई और ताकि जो भी hairstyle बन रहा है वो अच्छा दिखाई पड़े, खूबसूरत दिखाई पड़े। तो इस तरह से अदर साइड भी जो पिन्स लगे हुए हैं उसको हटा देना है और स्प्रे कर देना है, जिससे हेयर अच्छे तरीके से स्टे हो जाए और स्टेब्लिश हो जाए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है ब्राइडल hairstyle को स्टेबल करना, क्योंकि उनकी जो टाइमिंग होती है मेकअप की और हेयर do की ना, इसमें टाइम तो ज़रूर लगता है, क्योंकि वो उतनी देर होल्ड भी रहना चाहिए उनको, कम से कम नहीं तो 18-20 घंटे अपने hairstyle को वैसे ही रखना है। तो अब हम यहाँ पर एकदम लास्ट में जहाँ पर हमने अभी पोनी बनाई थी वहाँ पर हम डोनट लगा रहे हैं और इसे भी जूड़े पिन से अच्छी तरीके से सिक्योर करना है बिल्कुल लास्ट में, मतलब जो नेक एरिया है ना वहाँ बिल्कुल लो आपको जाके इसको अच्छी तरीके से सिक्योर कर लेना है और जो हेयर्स है उसके ऊपर ओवरलैप करना है अच्छी तरीके से, नीट एंड क्लीन करना है। कॉम्बिंग कर लेंगे तो बहुत अच्छे तरीके से नीट एंड क्लीन हो जाएगा। उसके बाद फिर आपको इसे बॉब पिन से सिक्योर कर देना है। बॉब पिन से सिक्योर करने के बाद आपको इसको टू पार्ट में डिवाइड करना है और इस तरह से ट्विस्टिंग करते हुए आपको ऊपर की तरफ लेना है और वहां पे भी आपको you pin से अच्छी तरीके से सिक्योर कर देना है। सिक्योर करने के बाद इस पे एक बार डाल दीजिए, जिससे कि बहुत अच्छे तरीके से नीट एंड क्लीन दिखाई पड़े, जो भी आपने hairstyle की है उसकी स्टेइंग पावर भी ज़्यादा हो जाए और वो अच्छे तरीके से दिखाई पड़े। यहाँ पे जो हेयर्स हमने छोड़ रखे थे उसे हम कर्ल कर रहे हैं और आप चाहे तो यहाँ पे अगर छोटे हेयर्स हैं तो विदाउट कर्ल आप यहाँ पे इसे स्प्रेड भी कर सकते हैं या सॉफ्ट कर्ल्स भी दे सकते हैं। तो ये रहा फाइनल लुक जो कि डेकोरेशन के बाद है। आप इसे डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं अभी मैंने सिर्फ यहाँ पे पिंक कलर के फ्लावर के साथ डेकोरेट कराया था। उसके बाद फिर इसमें आप रेड कलर के भी फ्लावर्स के साथ डेकोरेशन देखेंगे, रेड एंड व्हाइट के साथ। तो अपनी ब्राइड के अकॉर्डिंग आप जा सकते हैं, जिसमें आप वन साइडेड फ्लावर्स दे सकते हैं,
फुल कवरेज रोज के साथ गजरा दे सकते हैं, जो कि ब्राइड्स के ऊपर बहुत ही प्यारा लगता है। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में हम लोगों ने इसी सेम hairstyle को डेकोरेट किया था। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी आप ब्रॉच लगाया है फ्लावर्स का, तो आप भी ऐसे ही hairstyles बना सकते हैं और डिफरेंट वे में उसे लुक दे सकते हैं। तो आज आप लोगों को ये ट्यूटोरियल कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही ट्यूटोरियल सीखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन भी ज़रूर दबा दें, जिससे आने वाली वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all and take care.